हाय फ्रेंड्स, आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ मूंग दाल हलवे की रेसिपी। जो हम शादियों में मूंग दाल हलवा खाते हैं ना, उससे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा ये हलवा, इस बात की मैं गारंटी देती हूँ। इसे मैं थोड़ा सा अलग तरीके से बना रही हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने ये एक कटोरी धुली हुई मूंग की दाल ली थी, जिसको दो से तीन घंटे के लिए भिगो दिया था और अब इसे इस तरीके से ना छन्नी में छान लिया है, क्योंकि जो भी इसका एक्स्ट्रा पानी होगा ना उसे हमें निकालना है। तो इसे अभी हम साइड में रख देते हैं। चलते हैं गैस की साइड। गैस में हम एक पतीले में डालेंगे एक कटोरी पानी। इसी कटोरी से नाप के मैंने मूंग की दाल ली थी। बस आपको कोई भी एक कटोरी ले लेनी है, उसी से हम सारे मेज़रमेंट लेंगे। साथ ही में एक कटोरी हम यहाँ पे डाल देंगे चीनी। तो ये जो चीनी है ना, मैंने यहाँ पे थोड़ी सी ज़्यादा ली है, क्योंकि जो मूंग दाल हलवा है ना वो थोड़ा सा मीठा ही अच्छा लगता है। बाकी अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा सा कम मीठा हो तो जितनी आप दाल लें उतनी ही आप कटोरी चीनी ले लें। अब बस चीनी डालने के बाद थोड़े से मैंने यहाँ पे इसमें केसर के धागे डाल दिए हैं, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और अब हमें क्या करना है, इसकी एक तार की या दो तार की चाशनी नहीं बनानी, बस चीनी इसमें अच्छे से घुल जानी चाहिए, बस इतना हमें इसको पकाना है। तो चीनी अच्छे से घुल गई है, इसे भी उठा के साइड में रख देते हैं। और दूसरी साइड यहाँ पे ये जो दाल है ना, इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल गया है और अब हम इसे पीसेंगे। ध्यान रखें, इसको पीसते समय हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है और इसे पीसने में ना आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि दाल अच्छे से भीगी हुई है तो ये आसानी से पिस जाएगी। दूसरी बात का आपको क्या ध्यान रखना है, दाल पीसते समय इसका एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाना, हल्की सी दरदरी सी रहनी चाहिए दाल, जैसे सूजी के दाने होते हैं ना, बिल्कुल उस तरीके से। ये देखिए, आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल बारीक पेस्ट नहीं बनाया है, थोड़ी सी ऐसे दाल इसमें दानेदार सी ही रह गई है, जैसे सूजी के दाने जितनी। तो यहाँ भी ये दाल हमारी पिस के रेडी है। अब चलिए हलवा बनाना शुरू करते हैं। तो हलवा बनाने के लिए सबसे मेन बात आपको ध्यान रखनी है, जिस भी कढ़ाई में आप हलवा बना रहे हैं ना, वो मोटे तले की होनी चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास ये बहुत ही मोटे तले वाली कढ़ाई है, इसमें हम हलवा बनाएंगे। तो घी आपको कितना लेना है, जितनी दाल ली है, जितनी चीनी ली है, उतना ही हमें घी चाहिए। मतलब एक कटोरी दाल है, एक कटोरी चीनी है, एक कटोरी यहाँ पे हमें घी चाहिए। तो घी हम एक साथ सारा नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। तो पहले यहाँ पे मैंने क्या किया है, तीन चम्मच इसमें घी डाल दिया है और घी को ना इस तरीके से फैला देंगे। गैस की फ्लेम को आपको लो टू मीडियम पे रखना है, क्योंकि ये मोटे तले वाली कढ़ाई है तो इसमें जलेगी नहीं चीज़ें। और जैसे ही घी हल्का सा गर्म होगा ना, हम इसमें डाल देंगे दो छोटी चम्मच सूजी। जी हाँ, हलवे में हमें सूजी ज़रूर डालनी है, हलवाई भी डालते हैं तो बहुत ज़्यादा नहीं डालनी, दो छोटी चम्मच डालनी है अगर आप एक कटोरी मूंग की दाल ले रहे हैं। अब सूजी को हमें ऐसा नहीं है कि इसको लाइट ब्राउन होने तक भूनना है, बस थोड़ी देर के लिए भूनना है, बस जो उसका कच्चा सा है ना वो निकल जाना चाहिए। जैसे ही आप देखेंगे सूजी हल्की सी भुन गई है, फिर हम इसमें डाल देंगे ये दाल का पेस्ट।
पेस्ट डालते समय हम तुरंत ही इसको चलाएंगे, ज़्यादा देर के लिए नहीं रखेंगे। और बस अब घी में इस दाल को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब यहाँ पे आपको बस थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ी सी नहीं बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी इस दाल को भूनने में, क्योंकि जो ये दाल का हलवा है ना, इसमें जो मेन जो मेहनत है वो इस दाल को भूनने में ही आपको लगेगी। तो बीच-बीच में घी भी डालते रहेंगे। तो मैंने दो चम्मच इसमें घी और डाल दिया है। शुरू में आप देखेंगे जैसे ही हम दाल को भूनना शुरू करेंगे ना, तो ये थोड़ी सी टाइट सी होने लग जाएगी, आपके हाथों में भी दर्द होने लगेगा। इसलिए अगर आपके पास कोई और है तो आप उसको भी इस दाल को भूनने में लगा सकते हैं। फिर से एक चम्मच घी डाल देंगे और अच्छे से इसको भून लेंगे। बाद में आप देखेंगे जैसे ये दाल धीरे-धीरे भुनने लगेगी, आपको ये हल्की सी लाइट सी लगने लगेगी और इसमें से ना घी भी अलग दिखने लगेगा। बस यहाँ पे हमें इसको अच्छे से भून लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका कलर भी अब चेंज हो गया है। अभी हम इसे थोड़ा सा और भूनेंगे। जैसा हलवे का कलर है ना वैसा हमें चाहिए। तो अब देखिए यहाँ पे थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं दाल अच्छे से भुन गई है। इसमें जो घी है ना बिल्कुल अलग दिखने लगा है और आप देख सकते हैं इसका कलर भी कितना अच्छा आया है। बाद में जो हलवे का कलर है ना बिल्कुल ऐसा ही आएगा। तो बस यहाँ पे दाल को अच्छे से भून लिया है और इतनी दाल को भूनने में ना कम से कम आधा घंटा लगेगा आपको। बस अब इसमें हम डाल देंगे दूध। तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा कप दूध लिया है, ये हम इसमें डाल देंगे। क्योंकि मैं यहाँ पे मावे का यूज़ नहीं कर रही हूँ इसलिए मैं इसमें दूध डाल रही हूँ। अगर आप इसमें मावा डाल रहे हैं तो आप यहाँ पे दूध को स्किप कर दीजिए, जो हमने चाशनी बनाई है वो हम इसमें डाल देंगे। या फिर आप चाहें तो दूध भी डाल दीजिए और मावा भी डाल दीजिए, तो हलवा और ज़्यादा टेस्टी बनेगा। वैसे मावा नहीं भी यूज़ करेंगे ना तो बस दूध डाल के भी बहुत ही टेस्टी ये हलवा बनेगा। अब दूध डालने के बाद गैस की फ्लेम को कर देंगे मीडियम पे और इसे अच्छे से पकाएंगे। इसे पकाने में आपको दस से पंद्रह मिनट लग जाएंगे और धीरे-धीरे आप देखेंगे यहाँ पे दूध भी इसमें अच्छे से सोख लिया है। अब फिर से हम एक बड़ा चम्मच बीच में डाल देंगे देसी घी, थोड़ी सी जगह बना लेंगे कढ़ाई में और इसमें हम डाल देंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको इसमें डालने हैं, मैंने यहाँ पे काजू बादाम लिए हैं। अब क्या करेंगे, घी में ना काजू बादाम को हल्का सा भून लेंगे, मतलब रोस्ट कर लेंगे। और जैसे ये हल्के से रोस्ट हो जाएंगे हम इसे दाल में मिक्स कर लेंगे। साथ ही में इसमें आधा चम्मच डाल देंगे इलायची का पाउडर, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें हम डाल देंगे चाशनी वाला पानी। तो वो वाली जो क्लिप है वो मुझसे मिस हो गई है, वो मैं नहीं मैं इसमें शूट कर पाई हूँ। तो बस अब आपको यहाँ पे चाशनी वाला सारा पानी इसमें डाल देना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब बस फिर से हम इसे अच्छे से भूनेंगे। और अगर आप इसमें दूध नहीं डालना चाहते हैं, मावा डालना चाहते हैं, तो जिस दौरान हमने इसमें दूध डाला था उस दौरान आप इसमें चाशनी वाला पानी डाल दीजिए, अच्छे से भून लीजिए। और जब आप देखेंगे हलवा इस तरीके का हो गया है तो फिर आप इसमें मावे को क्रश करके डाल सकते हैं। या अगर आप दूध मावा दोनों यूज़ कर रहे हैं तो दूध जिस टाइम पे मैंने डाल के पकाया था बिल्कुल सेम प्रोसेस वही रहेगा, बस इस दौरान आप इसमें मावा डाल दीजिए।
तो फिर से आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच इसमें घी और मिलाया है। मतलब शुरू में एक साथ सारा घी ना मिला के हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें घी मिलाएंगे ना, तो घी भी कम लगेगा और हलवा भी बहुत टेस्टी बनेगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हलवा हमारा लगभग बन के तैयार ही है। लगभग क्या, ये तैयार ही है हमारा हलवा। आप देख सकते हैं कितना यम्मी बना है। तो अभी क्या करेंगे, हम इसमें से आधा हलवा उठा के साइड में रख देंगे। मतलब हलवा बन गया है। मैं इसमें कुछ चीज़ें ऐड करूँगी जो मैं थोड़े में ही ऐड करूँगी। तो अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा देसी घी, आधा चम्मच के करीब। अच्छे से मिक्स कर लेंगे घी को। और अब इसमें हम डाल देंगे टूटी फ्रूटी। जी हाँ, आप सोच रहे होंगे मूंग की दाल के हलवे में टूटी फ्रूटी। तो अभी लास्ट में एक शादी में गई थी तो वहाँ पे मैंने ये हलवा खाया था और उस हलवे में ना ये टूटी फ्रूटी डली हुई थी। इससे क्या है, हलवे का जो टेस्ट है ना बिल्कुल ही बदल गया था और सच में यार बहुत टेस्टी हलवा लगा था मुझे खाने में। इसलिए मैंने सोचा ये वाली रेसिपी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो सारे हलवे में मैंने टूटी फ्रूटी नहीं मिलाई है, जितना हलवा आपको खाना है उतने में आप एक बार मिलाइए, आपको इसका टेस्ट बहुत यम्मी लगेगा। और दोबारा आप कभी भी हलवा बनाएंगे या खाएंगे ना तो अलग से उसमें टूटी फ्रूटी ज़रूर डालेंगे, क्योंकि इसका टेस्ट ही इतना यम्मी है। तो है ना ये मज़ेदार रेसिपी। और आज की मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और किस किस को मूंग की दाल का हलवा पसंद है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए।